जब वो छह साल की थी, तब से 35 साल तक बिस्तर में पड़ी रही, लेकिन उसने 300 से ज़्यादा जानवरों को बचाने में मदद किया है। यह है बनारस की श्वेता मौर्य, जो एक जेनेटिक डिजीज के साथ पैदा हुई थी, जिससे बॉडी की हड्डियां नाजुक हो जाती हैं। श्वेता को ज़िंदा रहने के लिए कई बार सर्जरी करना पड़ा, लेकिन इतनी तकलीफ़ के बाद भी श्वेता ने अपनी लाइफ बेजुबान जानवरों को मदद करने में लगाई है। श्वेता अपनी स्कूल की पढ़ाई के बाद डॉक्टर बनना चाहती थी। 2009 में होम्योपैथी में वो फेल हो गई थी, क्योंकि काउंसलिंग के दौरान वो स्ट्रेचर पर गई थी, इसीलिए बोर्ड मेंबर्स ने श्वेता की एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया था। श्वेता के आसपास के लोग उसे इतना नफरत करते थे कि उसकी माँ के हाथ से एक बिस्किट तक नहीं लेते थे। ये सब होने के बाद वो तीन साल तक डिप्रेशन में रही। 2012 में श्वेता को फेसबुक पर एक एडॉप्ट ए पेट नाम का पेज मिला, जहां पर जानवरों पर अटैक के बारे में वीडियो था। तब से वो बेजुबानों की आवाज बनी। श्वेता ने Aastha loving kindness and compassion नाम का फाउंडेशन खोला, जहां श्वेता अपने भाई और दो वॉलंटियर के साथ काम करती है।